दोस्तों, बॉलवुट के सूपर स्टार दबंग खान, सलमान खान अपनी एक फोटो की वज़ा से बहुत जादा चर्चा में बने हुए है आपको बताते कि सलमान खान ने अपनी फोटो को शेर किया है सोशल मीडिया पर जिसमें एक औफ़एट कलर का शॉल डाला हुआ है गले में सलमान ने जिसके बाद गंदे तरीके से सलमान खान को ट्रोल किया जा रहा है सोशल मीडिया पर सल्मान खान ने हाली में एक फोटो को शेयर किया है जिसमें वो उलम्पेक सिल्वर मेडलेस्ट मीरबाई चनू के साथ पोस देते नजर आ रहे है फोटो सोशल मीडिया पर वाइरल तो हो रही है लेकिन मीरबाई की वज़ा से नहीं बलकी सल्मान खान के सकाफ की वज़ा से दरसल वाइरल फोटो में यूजर ने एक चीज़ को नोटिस किया और वो है सल्मान खान की शॉल सल्मान खान की शौल पर जो हिरन बना हुआ है उसकी वज़ा से सल्मान खान को सोशल मीडिया पर गंदे तरीके से टोल किया जा रहा है मीर भाई के साथ फोटो क्लिक कराते वक्त सल्मान खान ने अपने कंदों पर वाइट कलर की शौल डाली हुई है शॉल के नीचे के हिस्सें पर एक अनिमल बना हुआ है जिसे यूजर्स काला हिरन समझ रहे हैं यूजर्स सल्मान की फोटो पर काला हिरन को लेकर लगातार कमेंट कर रहे हैं एक यूजर्स ने तो यहां तक लिख दिया कि सल्मान भाई के शॉल में काला हिरन है इसके साथ ही लोग हिरन को लेकर बार बार ठीज करते नजर आ रहे हैं और काले हिरन पर से लोग नजरें नहीं हचा पा रहे हैं आपको बता दे कि सल्मान खान की फोटो को अगर पास से देखे तो ये साफ है कि सल्मान खान की शॉल पर जो जानवर है वो काला हिरन नहीं है लेकिन जस तरीके से वो नज़र आ रहा है वो दूर से हिरन की तरह ही नज़र आएगा जिसको लेकर सल्मान खान को बहुत जादा किया जा रहा है आप भी देखे किस तरीक इस इन कमेंट्स के जरीए सल्मान खान को ट्रोल करने की कोशिश की जा रही है क्योंकि इनकी शॉल पर हीरन नजर आ रहा है फांस को आपको बता दे कि सल्मान खान पहले ही काले हिरन के शिकार और उसे मारने की मामली के अंदर काफी चाइम से आदालतों के चक्कर काट रहे हैं जसको लेकर वो काफे टाइम से परशान भी रहे हैं लेकिन अब ज़स तरीके से एक शॉल की वज़ा से उन्हें दोबारा से टूल किया जा रहा है उसकी वज़ा से सलमान कान फर से चर्चा का विश्य बन चुके हैं दरसल हम सासा थे की शूटिंग के दोरान सलमान खान और उनके को अक्टर्स पर काले हिरन के शिकार का आरोप लग चुका है इस पर कोट में मुकदमा चल रहा है साल 2018 में 5 अप्रेल को जोथपूर सेशन कोट ने काला हिरन शिकार के मामले में सलमान को दूशी करार देते हुए पास साल की साजा भी सुनाई थी वहीं बागी अरोपियों को बाईजद बरी भी कर दिया गया था